पाँच दिसंबर को उत्तर प्रदेश की मैनपुरी लोकसभा सीट पर उपचुनाव के लिए मतदान किया जाएगा। सपा संस्थापक मुलायम सिंह यादव के निधन की वजह से यहां पर उपचुनाव कराया जा रहा है। सपा प्रमुख ने पत्नी डिंपल यादव को मैदान में उतारा और उनका मुकाबला करने के लिए बीजेपी ने सपा परिवार के बेहद करीबी कहे जाने वाले Raguraj Singh Shakya को टिकट दिया। बीजेपी ने शाक्य को टिकट देकर सपा को अपने ही गढ़ में कमजोर करने का काम किया। बीजेपी बेहतर तरीके से जानती है कि साल उन्नीस सौ छियानवे से यहां पर किसी की सरकार नहीं बनी है, यानी कि हर बार इस सीट पर सपा के परिवार वाले ही सत्ताधारी बने। मुलायम सिंह यादव हों या Akhilesh Yadav हों या सपा परिवार का अन्य सदस्यों के लिए मैनपुरी सीट लकी साबित हुई है। ऐसे में सपा ने उनकी बहू डिंपल यादव को मैदान में उतारा है। ये आने वाले दिनों में दिखेगा कि क्या डिंपल यादव इस विरासत को बरकरार रख पाती हैं, उनके लिए सीट लकी साबित होती है या नहीं। लेकिन इन सब के बीच इस उपचुनाव में सपा काफी डरी हुई है। ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि सपा की जो तैयारी है, जिस तरह से एकजुट कर रहे हैं कुनबे को अखिलेश, वो बताता है कि Akhilesh Yadav कितनी गंभीरता से इस चुनाव को ले रहे हैं। अब यही कारण है कि पूरे यादव परिवार में एकजुटता एक बार फिर दिखाई दे रही है। मैनपुरी सीट पर उपचुनाव सपा के लिए चुनाव ही नहीं बल्कि नाक और इज्जत की लड़ाई भी है। ऐसे में बीजेपी के लिए अच्छा मौका है कि साल उन्नीस सौ छियानवे से चली आ रही परंपरा को भेद सके। ऐसे में सवाल ये उठता है कि सपा इतनी डरी हुई क्यों है? क्या मुलायम सिंह यादव के बाद सपा की लहर खत्म हो जाएगी? खासतौर पर मैनपुरी वो गढ़ यही ढह जाएगा तो इसके बाद में बाकी जगह क्या मैसेज जाएगा? क्या यूपी की जनता सपा परिवार को हटा देगी या सपा परिवार के साथ में नहीं जाएगी? आजमगढ़ में जो सपा के साथ हुआ क्या वैसा ही कुछ यहाँ पर हो सकता है? रामपुर में भी हो चुका है। पत्नी डिंपल को जिताने के लिए अध्यक्ष Akhilesh Yadav खुद मैदान में मोर्चा संभाले हुए हैं और इस पर यहाँ पर Akhilesh Yadav के खिलाफ बगावत का झंडा बुलंद करने वाले उनके चाचा Shivpal Singh Yadav भी डिंपल के प्रचार में पसीना बहा रहे हैं। मैनपुरी उपचुनाव को सपा ने प्रतिष्ठा का प्रश्न बनाया है। हालत यह है कि अब तक किसी उपचुनाव में प्रचार न करने वाले Akhilesh Yadav भी मैनपुरी की गलियों में डिंपल के लिए वोट मांगते हुए नजर आ रहे हैं, डेरा जमा लिया है यहाँ पर। आइए जानते हैं मैनपुरी उपचुनाव को सपा और सैफई का यादव परिवार इतनी गंभीरता से क्यों ले रहा है। मैनपुरी की लोकसभा सीट को मुलायम सिंह यादव के परिवार की पैतृक सीट कहा जाता है, कहा जा सकता है, परंपरागत सीट कहा जा सकता है। साल उन्नीस सौ छियानवे से यहां से सपा के अलावा कोई दूसरी पार्टी नहीं जीती। मुलायम सिंह यादव ने जब उत्तर प्रदेश विधानसभा को छोड़कर देश की संसद में बैठने का फैसला किया तो उन्होंने मैनपुरी सीट को ही चुना था। वो उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार इसी सीट से लोकसभा के लिए चुने गए। हालांकि वो संभल और Azamgarh Loksabha Seat का भी प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। अंतिम समय में भी वो मैनपुरी से ही लोकसभा के सांसद थे। मैनपुरी से मुलायम के अलावा उनके करीबी उदय प्रताप सिंह और भतीजे Dharmendra Yadav और पौत्र Tej Pratap Yadav भी चुनाव जीत चुके हैं, लेकिन धर्मेंद्र आजमगढ़ में भी चुनाव हार गए थे। इस तरह से देखें तो मैनपुरी में डिंपल यादव को जीतने से बहुत दिक्कत नहीं इस तरह से देखा जाए तो मैनपुरी से चुनाव जीतने में डिंपल यादव को बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आनी चाहिए, लेकिन इतना आसान है नहीं इस बार का चुनाव। जिस तरह यादव परिवार मैनपुरी उपचुनाव के लिए एक हुआ है और चुनाव प्रचार कर रहा है, उससे लगता है कि इस सीट पर डिंपल की राह आसान नहीं है और ये बात पूरा यादव परिवार जानता है। डिंपल की जीत के लिए सपा ने कई जतन किए हैं। सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ने अपने चाचा शिवपाल यादव को चुनाव प्रचार के लिए मनाया, उनके साथ मंच साझा कर रहे हैं। और तो और डिंपल की उम्मीदवारी की घोषणा पर सपा महासचिव Professor Ramgopal Yadav को ये कहना पड़ा कि परिवार में राय मशवरे के बाद ही टिकट फाइनल हुआ है। मैनपुरी के उपचुनाव का ही असर है कि Akhilesh Yadav वहां से बाहर नहीं निकल रहे हैं। मैनपुरी के साथ साथ रामपुर और खतौली विधानसभा सीट पर भी चुनाव हो रहा है, लेकिन वो चुनाव प्रचार करने कहीं और नहीं जा रहे हैं। रामपुर में सपा और खतौली में जयंत चौधरी की आरएलडी चुनाव लड़ रही है। सपा को मैनपुरी में काफी डर है इस बार, इतना आसान चुनाव नहीं माना जा रहा है। दरअसल Akhilesh Yadav के इस्तीफे के बाद खाली हुई आजमगढ़ सीट पर हुए लोकसभा उपचुनाव में भी उन्हें हार का सामना करना पड़ा था, वो भी तब जब आजमगढ़ को यादव वोट बैंक का गढ़ माना जाता है। आजमगढ़ में Akhilesh Yadav के चचेरे भाई Dharmendra Yadav उम्मीदवार थे। आजमगढ़ के साथ ही Rampur लोकसभा सीट पर भी उपचुनाव कराया गया था, वहां भी सपा जीत नहीं पाई थी। पिछले दो लोकसभा चुनाव में सपा बुरी तरह से हार रही है। सपा ने 2019 के चुनाव को जीतने के लिए अपने चिर विरोधी Mayawati की बसपा के साथ तक हाथ मिलाया था। इसके बावजूद वो केवल पांच सीटें जीत पाई थी। यहां तक कि मैनपुरी में जनसभा कर Mayawati ने मुलायम सिंह यादव के लिए वोट मांगे थे, तब जाकर मुलायम सिंह यादव की जीत की राह आसान हुई थी। वहीं डिंपल यादव का राजनीतिक सफर भी बहुत शानदार नहीं रहा है। जब वो पहली बार कन्नौज से लोकसभा चुनाव जीती थी तो उसमें भी BJP ने अप्रत्यक्ष तौर पर उनकी मदद ही की थी। उस उपचुनाव में Congress और बसपा ने उनके खिलाफ उम्मीदवार नहीं उतारा था। वहीं मैनपुरी से सटे फिरोजाबाद लोकसभा सीट पर उन्होंने पहला उपचुनाव लड़ा था। वहां उन्हें Congress के राज बब्बर के हाथों हार का सामना करना पड़ा था। फिरोजाबाद के साथ साथ इटावा, औरैया, मैनपुरी, एटा, कन्नौज, कासगंज और फर्रुखाबाद को उत्तर प्रदेश का यादव लैंड माना जाता है। मैनपुरी में डिंपल यादव को घेरने के लिए बीजेपी ने Raguraj Singh Shakya पर भरोसा जताया है। वो भी मुलायम सिंह यादव परिवार के करीबी माने जाते हैं। उन्होंने नामांकन से पहले मुलायम सिंह यादव की समाधि पर जाकर शीश नवाया था। वो Shivpal Singh Yadav को अपना राजनीतिक गुरु बता चुके हैं। हालांकि फिर बाद में Shivpal Singh Yadav ने पलटवार करते हुए कहा था कि वो मेरे शिष्य क्या चेला बनने के लायक नहीं है, वो स्वार्थी व्यक्ति हैं। बीजेपी की नजर मैनपुरी के शाक्य वोटों पर है। रघुराज शाक्य के कैंडिडेचर को हल्के में नहीं लिया जा सकता है। एक अनुमान के मुताबिक मैनपुरी में एक लाख साठ हजार शाक्य मतदाता हैं। ये वोट रघुराज शाक्य को जा सकता है। इसके अलावा करीब डेढ़ लाख राजपूत और एक लाख बीस हजार ब्राह्मण मतदाता हैं। इनके अलावा एक लाख के आसपास लोध हैं। इन सबको बीजेपी का कोर वोटर माना जाता है। इन्हीं के जरिए बीजेपी मैनपुरी को साधना चाहती है। वहीं दूसरी ओर इस सीट पर निर्णायक भूमिका यादव वोटों की है। इस सीट पर साढ़े तीन लाख से ज्यादा यादव मतदाता हैं। इनके अलावा मुसलमान भी ठीक ठाक संख्या में है। इनको सपा का कोर वोटर बैंक माना जाता है। वहीं डिंपल को मुलायम सिंह यादव के निधन से पैदा हुई सहानुभूति का फायदा मिल सकता है।
अब वो 8 दिसंबर को ही पता चल पाएगा कि मैनपुरी की जनता ने किस पर भरोसा जताया, सपा या BJP. मैनपुरी का चुनाव परिणाम अखिलेश यादव के लिए लिटमस टेस्ट जैसा होगा, क्योंकि वो अब तक अकेले के दम पर कोई चुनाव नहीं जीत पाए हैं। मैनपुरी में मतदान 5 दिसंबर को है, नतीजे 8 दिसंबर को आएंगे।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।